अफ्रीका महाद्वीब की पूर्वी तटरेखा पर एक देश है टैंजनिया इस देश का बड़ा हिस्सा अब भी अपने प्राकृतिक रूप में मौजूद है सिरेंगिटी का ये विशाल मैदान अपने खास एको सिस्टम के चलते जानवरों की बहुत सी हैरान कर देने वाले खिस्मों का घर है विल्ड बीस्ट को अपने लंबे माइग्रेशन में कई बार नदियों को पार करना पड़ता है ये जलमार्ग काफी शान्थ हैं लेकिन पानी का स्तर नीचे होने पर किनारे खतरनाक तरीके से उंचे हो जाते हैं और खत्रा तो नीचे भी है नाइल क्रोकडाइल्स इन मगर मच्छों को मालूम है कि जुन्ड कब आएंगे और वो नदी पार करने की सबसे अच्छी जगें पर एकठा हो जाते हैं प्यास से बेहाल जुन्ड पानी के किनारे पहुचता है और क्रोकडाइल्स के लिए दावत का इंतिजाम हो जाता हैं मौका है तो क्यों न पेट भर लिया जाए क्योंकि ये जुन्ड साल में एक ही बार यहां से गुजरते हैं आस-पास के इलाकों में जब मुशलाधार बारिश होती है तो नदियां तूफानी हो जाती हैं और इन्हें पार करना जुन्डों के साम में एक चुनावती होता है लेकिन विल्डबीस्ट को एक खास दिशा में जाने की जानकारी विरासत में मिलती है उन्हें नदी को पार करना ही है किसी भी कीमत पर खत्रों के बावजूर मगर मच्छों को मालूम है कि कुछ जीव तो बहाव में डूबेंगे ही और फिर वो दावत कर सकते हैं जुन्ड में अफरा तफरी और बेचैनी है सकरे रास्ते में भीड हो गई है और शिकारी गात लगा कर बैठे हैं एक शेरनी की वज़े से दहशत फैली हुई है इनकी गिंती हजारों में होती है एक सहज इच्छा जुन्ड के हर जीव को आगे बढ़ाती है बाधाओं के बावजूद इनकी जिन्दगी का चक्र उसी तरह चलता रहता है जैसे की मौसम का जीवरा ने तो अपनी जान बचा ली लेकिन मौत के चंगुल से दूसरे मुश्किल से ही बच पाते हैं आगे बढ़ने वाले जीवों के सामने मुश्किले ही मुश्किले लेकिन ज्यादा तर जीव पार हो जाते हैं विल्डबीस्ट और जीवरा ने लाखों साल के बिकास के बाद कभी ना खत्म होने वाले माइग्रेशन के लिए खुद को ढाल लिया है ये टॉम्सन्स गजैल किसी मौके का इंतजार कर रहे हैं शायद पानी के कम होने का जिससे ये उन जगों को देख सके जहां मगर मच मौजूद है सूखे के मौसम को जेल पाने के लिए विशाल जुन्ड आगे बढ़ते हैं जिराव जैसे जीवों के लिए अभी तो यहां घास और पानी है लेकिन जल्द ही जुलसी जमीन लाखों खुरों के कुछले जाने से एकदम बंचर हो जाएगी जंगल में रहने वाले मौके का पूरा फाइदा उठाते हैं गर्मी बढ़ती है तो टॉम्सन्स गजैल सरेंगेटी के दक्षिन और पूर्वी मैदानों से मध्ध और पश्चिमी जंगलों की तरफ जाते हैं चारे के बेहतरीन मैदानों तक पहुचने के लिए उन्हें कई नदियां पार करनी होंगे विल्ड बीस्ट की तरह इन्हें भी डर है कि पता नहीं पानी की नीचे कौन छपा हो कम उम्र के एक अकेले जीव के लिए पानी में छलांग लगाना बड़े हौसली की बात है जब गिंती और अफ्तार दोनु ही ज्यादा हो तो शिकारी परिशान ही होंगे सिरेंगिटी में विल्ड बीस्ट के बाद एंटेलो प्रजादी के इन गजैल्स की गिंती सबसे ज्यादा है अनुमान है कि ये पाँच लाख से भी ज्यादा है दक्षिन में सूखे के मौसम के आने के बाद विल्ड बीस्ट मैदान छोड़ कर पश्चिम और उत्तर पश्चिम में चले जाते हैं फिर से बारश शुरू होने तक उस इलाके के उत्तरी हिस्से के जंगल इन्हें खाना और आश्रय दोनों देते हैं सरेंगेटी में माइग्रेशन का वक्त उस साल के मौसम के पैटर्न पर निर्भर करता है दोनों का ही सही सही अनुमान नहीं लगाया जा सकता ये हमें मालूम है कि विशाल जुन्ड मौसम की परिस्थितियों का बहुत फाइदा उठाते हैं आम तोर पर ये सूखे के मौसम के तकरीबन पांच महीने उत्तर में जंगलों और घास के मैदानों में बिताते हैं फिर एक दिन अचानक इन्हें इस बात की भनक लग जाती है कि कहीं दूर दक्षिन में तूफानी बादले कठा हो रहे हैं और तब ये विशाल जुण्ड दक्षिन की ओर अपना सफर शुरू करते हैं और एक बार फिर प्रजिनन करने वाले अपने इलाकों की तरफ बढ़ते हैं बिनाघास के मैदान बारिश के आने पर फिर से हरे भरे हो जाती हैं और जिन्दगी का चक्र एक बार फिर शुरू हो जाता है झाल जाता है जब तक जुन्ड वापस नहीं आते चीते जैसे यहां के जीव जो आसानी से मिल जाता है उससे ही गुजर बसर करते हैं जजर जाता है झाल झाल कर दो, दो कर दो खुटता है आग सरेंगेटी के परियावरन का ही एक हिस्सा है धदकती लप्टें पौधों को जलाकर घास के मैदानों का रख रखाव उन लाखों जीवों के लिए करती हैं जो इन पर निर्धा है आग तेजी से भैलती है लेकिन जो भाग सकते हैं वो लप्टों से पच जाते हैं पुरानी घास जल कर राख हो चुकी है और इसी राख से नए पौधे बनवते हैं लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है कि छुपने की कोई जगए नहीं बचते हैं छोटे शिकार पकड़ना एक बात है लेकिन शिकार को मारना दूसरे हैं चीते के बच्चे जब तक एक साल के नहीं हो जाते अपनी मापर ही निर्भर रहते हैं टॉम्सन्स गजेल या टॉमीज जुन्ड में चलते हैं इन्हें अपनी रफ़तार और ज्यादा दादात पर भरोसा है विल्डबीस्ट को गए बहुत वक्त बीच चुका है लेकिन मगरमच जो हाथ लगे वो खाते हैं और किसी से नहीं डरते किसी भी रेप्टाइल के लिए छलांग लगाते शिकार पर हमला करना मुश्किल होता है ये रुकने का वक्त बिलकुल नहीं है पिछले कुछ बर्सों में टॉमसिंस गजैल्स की गिंती 60 प्रतिशत कम हो गई है इसकी वज़े शिकारी नहीं बलकि परियटक आवास में बदलाव और सडकों का विकास है प्रजनन के लिए तयार नर अस्थाई इलाके बनाते हैं क्योंकि ये एक ही जगहे पर ज्यादा देर तक नहीं टिकते हर साल विशाल जुन्ड एक मैदान से दूसरे मैदान में जाते हैं और ये रस्म उतनी ही पुरानी है जितनी की मानव जाते हैं कुछ रास्ते में बिछड जाते हैं लेकिन शिकार अगर लाखों में हो तो शिकारी को कुछ हास फर्क नहीं पड़ता कुछ रास्ते हैं घास के मैदानों में लोडते विशाल जुन्डों का नजारा चौका देने वाला होता है और अब इनकी गिंती एकदम से बढ़ने वाली है कर दो वाल जास्ते हैं कर र मिह घाटाल, कर अ झाटा नच我想 व कर दोग दोगो करना कि भी हो सक जह बाए ह démory कि कि यह लोगी को कि औम अ है लाटा को है, लोगा याग वन्हारी वुर्य क rotated कर शुर दे था लाटा थार यह आपाne इन सभी बच्चों की जिंदगी एक से दूसरी जगहें जाते हुए ही बीतेगे और इसकी शुरुवात इनके जन्म लेते ही हो जाती है कर दोसरी जाते है करता है अजू है। माइग्रेट करने वाली हर प्रजाती के बच्चे को पैदा होने के कुछ ही मिन्टों बाद अपने पैरों पर खणा होना पड़ता है वो सबसे पहले अपनी मा का दूद पीता है और फिर उसके पीछे चल पड़ता है प्रवाद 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 के लाद पर खड़ता है सेरिंगेटी के विशाल माइग्रेशन का दृष्ष प्राकृतिक दुनिया का एक अनोखा नजारा है मौसम बदलते हैं बारिश के बाद आता है सूखा लेकिन जिन्दगी का सफर जारी रहता है जब इतने जीव लगातार चलते रहते हों तो उनके रास्ते के हर जीव की जिन्दगी पर असर पड़ता ही है जब आता है दूर हो रही बारिश की बूंदे, छोटे बड़े सभी जीवों को उस रास्ते पर ले आती हैं, जो सदियों पुराने हैं ये सब एक साथ उस खतरनाक लंबी दौड को पूरा करेंगे, जिस पर पहले करोडों घरे साबित हो चुके हैं इलाका और शिकारी दोनों ही अपना-पना हिस्सा लेंगे, लेकिन ये हकीकत है कि जिन्दगी का नाम ही है, चलते रहना